नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel online and offline Gyan में। आज की जो अपडेट आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ, यह अप्रेंटिस की लेकर आया हूँ, रेलवे के अप्रेंटिस है। देखो, आप सभी जानते हैं मैंने बीच में आप लोगों के लिए अप्रेंटिस की अपडेट देना आप लोगों को बंद कर दिया था। उसके पीछे मैंने आप लोगों को रीज़न बताया था कि बहुत बच्चे फेवर में नहीं है अप्रेंटिस के, लेकिन उसके बाद कंटिन्यूसली Telegram पर, व्हाट्सअप पर, ईमेल पर मेरे पास इन्फॉर्मेशन आने लग गई कि सर जी आप जो है अपडेट दीजिए, हम फुल्ली आपको सपोर्ट करेंगे। मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था, अगर आप एक सही एज पे अप्रेंटिस करते हो तभी आप लोगों को उसके बेनिफिट होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। और देखो, असली बेनिफिट आप लोगों को तब पता चलता है जब आप लोगों के लिए नौकरियां आती है। उस टाइम पर आप लोग सोचते हो कि काश मैं अप्रेंटिस कर लेता तो आज जो है मुझे इतनी ज़्यादा यहाँ पर मार्क्स के लिए मेहनत नहीं करने पड़ती। तो वो रियलिटी आप लोग जानते ही हैं। Eastern Railway की तरफ से कोलकाता की साइड से ये अप्रेंटिस आई है। ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। N C V T, S C V T, mostly same ही क्राइटेरिया आप लोगों के लिए। 2000 से ऊपर पद इस बार निकले। फॉर्म इसका 27/9 से आप लोगों के लिए चालू होगा, ठीक है। 27/9 से आप लोग इसका फॉर्म फिल करना शुरू कर सकते हैं। 26/10 तक इसका फॉर्म फिल करने का आपको मौका मिलेगा। मल्टीपल ट्रेड्स है जिसे अभी आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ। फिटर वैकेंसीज आप लोग साथ साथ देखते रहना है। वेल्डर है आप लोगों का जो है एमएमवी है, उसके बाद आप लोगों का डीजल मैकेनिक है, मशीनिस्ट है, उसके बाद कारपेंटर है, पेंटर है, लाइनमैन जनरल है, वायरमैन है, आरएनएसी है, इलेक्ट्रीशियन है और एमएमटीएम है। अब देखो, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो न्यूली जो है अभी आईटीआई पास हुए, वो अभी सोच में पड़े होंगे कि हम कहाँ कौन सी दिशा में जाएं, अप्रेंटिस की दिशा में जाएं, नौकरी की दिशा में जाएं, या फिर हम लोग जो है प्राइवेट नौकरी की दिशा में जाएं। तो देखो, मोस्टली सारी चीज़ें आप लोगों पे डिपेंड करती है। अगर आपको रेलवे का अफसर चाहिए, रेलवे में फ्यूचर में आपको बेनिफिट चाहिए, क्योंकि देखो रेलवे में नौकरी तो आनी ही है ग्रुप डी की एज ए ग्रुप सी के लेवल पर, तो उसमें तो आप लोगों को 100% बेनिफिट मिलेगा ही मिलेगा। लेकिन आप लोग डिसाइड कर लो कि आपका मकसद क्या है आगे चल के, उसी के बेस पे अपना एक साल वेस्ट करो, क्योंकि एक साल आप लोगों का बहुत कीमती होता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि आप लोगों को फ्री में यहाँ पर अप्रेंटिस किया जो है करवाई जा रही है, पैसे आप लोगों को दिए जा रहे हैं। 7 से 9 हज़ार रुपये के बीच में रेलवे में आप लोगों को मिलते हैं, कहीं कहीं पर कम भी हो जाता है, कहीं कहीं पे थोड़ा सा ज़्यादा भी हो जाता है। इसके अलावा जो 1500 वाला इशू चल रहा है वो तो मैं आप लोगों के साथ ऑलरेडी शेयर कर चुका हूँ। जो ट्रेड मैंने ऊपर आप लोगों को नहीं बताई है वो यहाँ पर मैं बता दूंगा, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक और उसके बाद ब्लैक स्मिथ जिसमें शीट मेटल के बच्चे भी अप्लाई कर पाएंगे, पेंटर है आप लोगों का, मेसन है सिविल के अंदर। सो ये जो है आप लोग एक बार नज़र मार लेना ट्रेड कौन कौन सी है। एज की बात करें तो एज मैक्सिमम इन्होंने जो है 24 साल ही रखी हुई है। आप लोग जानते हैं रेलवे का यही क्राइटेरिया है, और मिनिमम जो है 15 साल रखी हुई है। और यहाँ पर अगर हम आगे बढ़ें तो फॉर्म मैंने आपको बता दिया कब से इसका चालू होगा। आ, उसके बाद N C V T, S C.
के बारे में बता दिया। और यहाँ पर एक अब की बार इन्होंने अच्छा काम किया है, बहुत बच्चों को यह पता नहीं रहता, मैं इस पर एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा गौरव जंक्शन पे कि रेलवे में अगर हम अप्रेंटिस करते हैं तो हमारी जो मेरिट बनती है वो कैसे बनती है। कभी कभी ये तीस परसेंट प्लस सेवेंटी परसेंट का क्राइटेरिया रख देते हैं, पहले बहुत ज़्यादा होता था ऐसा, दसवीं में सत्तर परसेंट, I T I में तीस परसेंट, लेकिन अब इन्होंने फिफ्टी परसेंट के मार्जिन पे आप लोगों को जो है यहाँ पर क्राइटेरिया देना शुरू कर दिया मेरिट का। तो यहाँ पर क्या है कि फॉर एग्जांपल अगर आप लोगों के दसवीं में अस्सी नंबर आए, अस्सी परसेंट, और आपके I T I में अस्सी परसेंट आए, तो दोनों हो गया एक सौ साठ, एक सौ साठ को दो से आप लोग डिवाइड कर देंगे तो अस्सी परसेंट आप लोगों को आ जाएगा। तो इसके बेसिस पे आप लोगों की मेरिट यहाँ पर रेलवे में बनेगी। तो ये कंडीशन इन्होंने जो है यहाँ पर आप लोगों को बता दी है। बाकी कैंडिडेट जो है यहाँ पर किस तरीके से बुलाए जाएंगे ये सारी जानकारी आप लोगों को ऑलरेडी है। सौ रुपये आप लोगों की फ़ीस लगनी है, एस सी एस टी के लिए कोई भी पैसा यहाँ पर नहीं लगेगा। मे बी वुमेन को भी पैसा ना देना पड़े। सो ये जब फॉर्म आएगा तब आप लोगों को और चीज़ें अच्छे तरीके से क्लियर हो जाएगी। अभी जो जो इन्फॉर्मेशन थी मैंने वो अपनी साइट से आप लोगों को क्लियर कर दिया है। इसके अलावा ऑफिशियल साइट आप लोगों को दिखा दूँ, कहीं आप लोगों को ऐसा ना लगे कि कोई जो है फेक इन्फॉर्मेशन है। इसका नोटिफिकेशन ऑफिशियल साइट से डाउनलोड करने में बहुत इशू आ रहा है, इसलिए मैंने स्नैपशॉट ले लिया। मैं लिंक आपको ऑफिशियल साइट का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, साथ में Telegram का वहाँ पर मैंने नोटिस डाल दिया है। ये जो है आप लोगों के यहाँ पर नोटिस इन्होंने अपडेट कर दिया है, तो ये जो है आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। ऑफिशियल साइट का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा और Telegram का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पर भी मैंने नोटिस डाल दिया। फॉर्म इसका मैंने डेट आप लोगों को बता दिया कब से चालू होगा। आशा करता हूँ कि सत्ताईस तारीख को आप लोग इसका जो है फॉर्म फिल कर लेंगे। स्टार्टिंग के दो तीन दिन का गैप ले लिया करो, क्योंकि उस टाइम पर साइट बहुत बिजी होती है, गलती होने की संभावना ज़्यादा होती है। तो फॉर्म थोड़ा सा टाइम लेके फिल किया करो ताकि सारी चीज़ें आप लोग सही तरीके से वहाँ पे फिल कर पाएँ। धन्यवाद, मेरी तरफ से इतनी अपडेट्स थी। अगर आप चाहते हैं फ्यूचर में अप्रेंटिस की अपडेट्स स्टॉप कर दूं तो मुझे एक बार इन्फॉर्म कर देना, बस। ज़्यादा संख्या आएगी स्टॉपिंग की तो स्टॉप कर दूंगा, ज़्यादा संख्या बनाने की आएगी तो बनाना शुरू कर दूंगा। धन्यवाद।